नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम पॉल है और मैं engineering mindset dot com से हूँ। इस वीडियो में हम ohm's law के बारे में बात करेंगे और समझेंगे कि ये कैसे काम करता है और उनका प्रयोग कैसे करें। इस वीडियो के अंत में आपके लिए दो प्रॉब्लम्स दी गई हैं, जिससे आपकी नॉलेज का पता चलेगा। देखिए कि क्या आप इन्हें हल कर पाते हैं। Ohms Law क्या है? Ohms Law बताता है कि voltage, current और resistance के बीच संबंध है और वे आपस में कैसे जुड़े हैं। जर्मन भौतिक विज्ञानी जॉर्ज ओम ने Ohms Law बनाया था। उन्होंने इस सिद्धांत को विकसित करने के लिए कई प्रयोग किए, जिसमें उन्होंने current को मापा और यह देखने के लिए कि कितना दर्द होता है, लाइव सर्किट को छूकर भी देखा था। जैसा कि आप कल्पना कर सकते हैं, current जितना अधिक होगा उतना ही जोरदार झटका लगेगा। अब Ohms Law के लिए तीन सूत्रों की जरूरत होगी। हमें इन्हें याद रखने की जरूरत नहीं है और थोड़ी देर में मैं आपको एक बहुत ही आसान टिप बताऊंगा। तो Ohms Law के लिए प्रयोग होने वाले तीन सूत्र फॉर्मूला ये रहे। Voltage बराबर current गुणा resistance, current बराबर voltage भाग resistance और resistance बराबर voltage भाग current. इसे देखकर लगेगा कि कितना सारा याद रखना है, लेकिन चिंता न करें क्योंकि हमें इन्हें याद ही नहीं रखना है। हमें बस Ohms Law triangle याद रखना है जो ऐसा दिखता है। आपको बस इसी क्रम में ये तीन अक्षर याद रखने हैं, V, I, R। फिर इन तीन अक्षरों को त्रिकोण के आकार में लिखते हैं, जिसमें वी सबसे ऊपर होगा और फिर तीनों अक्षरों को अलग करती हुई रेखाएं खींचते हैं। वास्तव में आपको ये सब याद रखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मैंने आपके लिए कुछ हल किए गए उदाहरणों के साथ एक मुफ्त पीडीएफ गाइड बनाई है, जिसे आप अपने पीसी या मोबाइल पर रख सकते हैं और जरूरत पड़ने पर इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका लिंक नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। जब हमें सूत्र की जरूरत हो तो जो अक्षर हमें चाहिए उसे ढक लें। जैसे यदि हमें voltage चाहिए तो हम लिखेंगे V बराबर, फिर V को ढक लेंगे जिससे त्रिकोण में I और R बच जाएंगे। तो हमने लिखा I गुणा R, जिसका मतलब है voltage बराबर current गुणा resistance. यदि आपको आसान करना हो तो आप त्रिकोण में दो अक्षरों के बीच गुणे का निशान लगा सकते हैं। Current को I से क्यों दिखाया गया है, C से क्यों नहीं, या ampere यूनिट के A से क्यों नहीं? Current की यूनिट ampere या एम्प फ्रांसीसी भौतिक विज्ञानी आंद्रे ampere के नाम पर रखी गई है। सैकड़ों वर्ष पहले उन्होंने बहुत सारे प्रयोग किए जिसमें current की विभिन्न मात्राएं मौजूद थीं। उन्होंने इसे इंटेंसिटी ड्यू current का नाम दिया, यानी current की तीव्रता या इंटेंसिटी। जब उनका काम प्रकाशित हुआ तो उसमें आई अक्षर का इस्तेमाल किया गया और इस तरह यह स्टैंडर्ड बन गया जो आज भी प्रयोग होता है। आपने ऐसे सूत्र भी देखे होंगे जिसमें वी की जगह ई का प्रयोग होता है। ई का मतलब है emf या इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। लेकिन चिंता ना करें, आप वी का प्रयोग जारी रखें और यदि Ohms Law प्रश्नों में कहीं ई देखें तो उसकी जगह वी कर दें। वी को ढकने से हमें मिलता है voltage बराबर current गुणा resistance. यदि हमें current चाहिए तो आई को ढक लें, जिससे वी और आर मिलता है। वी आर के ऊपर है, भिन्न या फ्रैक्शन की तरह, तो हम वी को आर से विभाजित करेंगे। इस तरह current बराबर voltage भाग resistance.
यदि resistance चाहिए तो लिखेंगे R बराबर और R को ढक लेंगे, जिससे V और I बच जाएंगे। resistance बराबर voltage भाग current. इन फॉर्मूलाज का प्रयोग कैसे करते हैं, चलिए कुछ उदाहरण देखें। सबसे पहले देखते हैं कि voltage कैसे प्राप्त करते हैं और ये दूसरे पार्ट से किस प्रकार संबंधित है। हमारे पास बैटरी और resistor का एक सरल इलेक्ट्रिकल सर्किट है, लेकिन हमें बैटरी की voltage पता नहीं है। resistor तीन ओम का है और जब हम मल्टीमीटर को सर्किट से जोड़ते हैं तो एम्प्स की रीडिंग मिलती है। हमें voltage पता करनी है। ohms triangle का प्रयोग करके हम V को ढकते हैं, जिससे हमें मिलता है V बराबर I गुणा R। हम जानते हैं कि current दो एम्प्स है और resistance तीन ओम है, इसलिए दो में तीन का गुणा करने से छह मिलता है, इसलिए बैटरी छह वोल्ट की होगी। यदि आप ओम के बारे में अपने प्रश्नों का उत्तर चाहते हैं तो मैंने वेबसाइट पर एक मुफ्त Calculator बनाया है। उसमें आप अपने नंबर लिखेंगे और यह आपके लिए गणना कर देगा। इसका लिंक नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। अब सर्किट पर वापस आते हैं। अगर 6 वोल्ट की दो बैटरीज को सीरीज में लगाकर voltage को दोगुना कर दें, हमें 12 वोल्ट मिलेंगे। इसे अब सर्किट में जोड़ दें तो current भी दोगुना हो जाएगा, 4 एम्प्स। अब अगर फिर से voltage दोगुना यानी 24 वोल्ट कर दें तो current 8 एम्प्स हो जाएगा। तो यहाँ क्या संबंध है? हम देख सकते हैं कि current सीधे voltage के समानुपाती है। अगर voltage को दोगुना करें तो current भी दोगुना हो जाता है। याद रखें, voltage एक दबाव की तरह है। यह सर्किट में धक्का देने वाला बल है। यह तारों में इलेक्ट्रॉन्स को धकेल देता है और जब हम लैंप जैसी किसी चीज को इन इलेक्ट्रॉन्स के रास्ते में रखते हैं तो वे उसमें से गुजरते हैं, जिससे लैंप प्रकाशित हो जाता है। voltage दोगुनी करने से हम देखते हैं कि current भी दोगुना हो जाता है, मतलब ज्यादा इलेक्ट्रॉन बहते हैं, और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हम अधिक दबाव या अधिक voltage देते हैं। यह बिल्कुल वैसा ही है यदि हम बड़ा वाटर पंप इस्तेमाल करें तो ज्यादा पानी बहेगा। तो अब current की गणना करें। मान लें कि तीन ओम का लैंप 6 वोल्ट की पावर सप्लाई से कनेक्ट है। current प्राप्त करने के लिए हम लिखेंगे I बराबर और फिर त्रिकोण में I को ढक देंगे, जिससे हमें मिलता है V भाग R। Current बराबर voltage भाग resistance। Voltage 6 वोल्ट और resistance 3 ओम है, तो current 2 एम्प्स होगा। यदि हम मल्टीमीटर में भी देखते हैं, वैसे अगर आपके पास मल्टीमीटर नहीं है तो मेरी सलाह है कि एक मल्टीमीटर जरूर खरीदें। यह ट्रबल शूटिंग के लिए तो जरूरी है ही, बल्कि इलेक्ट्रिकल नॉलेज बढ़ाने के लिए भी बहुत आवश्यक है। कौन सा मल्टीमीटर लें और कहां से लें, इस बारे में मैं नीचे लिंक दे रहा हूं। तो हमने देखा है कि सर्किट में तीन ओम का resistance लगाने से क्या होता है, लेकिन यदि सर्किट में एक और तीन ओम का लैंप लगा दें तो resistance दोगुना होकर छह ओम हो जाएगा, जबकि current घटकर एक एम्प्स यानी आधा हो जाएगा। अगर resistance को फिर से दोगुना करके 12 ओम कर दें तो current फिर से आधा शून्य दशमलव पांच एम्प्स हो जाएगा। हम इसे देख भी सकते हैं क्योंकि current कम होने से लैंप की चमक कम हो जाती है।
तो इनमें आपस में क्या संबंध है? हम देख सकते हैं कि current resistance के व्युत्क्रमानुपाती है। जब resistance को दोगुना किया जाता है तो current आधा रह जाता है। Current इलेक्ट्रॉन्स फ्लो या इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह है। लैंप को प्रकाशित करने के लिए हमें उसमें से इलेक्ट्रॉन्स प्रवाहित करने होंगे। यह हम कैसे करते हैं? हम दोनों सिरों पर voltage देते हैं। Voltage इलेक्ट्रॉन्स को धक्का देता है। कॉपर वायर के अंदर एटम की वैलेंट शेल में मुक्त इलेक्ट्रॉन या फ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं, जो आसानी से दूसरे कॉपर एटम में जा सकते हैं। वे दूसरे कॉपर एटम में जा तो सकते हैं, लेकिन उनकी दिशा एक जैसी नहीं होगी, तो उसका कोई लाभ नहीं होगा। लैंप को चालू करने के लिए हमें ढेर सारे इलेक्ट्रॉन एक ही दिशा में चाहिए। जब हम voltage source से कनेक्ट करते हैं तो बैटरी के दबाव से इलेक्ट्रॉनों को सर्किट में एक ही दिशा में धकेलते हैं। उदाहरण के लिए 1.5 ओम के इस रेजिस्टिव लैंप को ऊर्जा देने के लिए 1.5 वोल्ट की बैटरी को 1 एम्प्स का current आवश्यक होगा। इसका अर्थ है कि हर सेकंड बैटरी से लैंप में 6 क्विंटिलियन 242 क्वाड्रिलियन इलेक्ट्रॉन गुजरने चाहिए। यदि हम इसे प्राप्त कर लेते हैं, लैंप पूरी चमक देगा। अगर voltage या current कम होता है या फिर सर्किट का resistance बढ़ता है तो लैंप धीमा हो जाएगा। चलिए अब resistance प्राप्त करते हैं। मान लिया कि 12 वोल्ट की पावर सप्लाई से एक रेजिस्टिव लैंप कनेक्ट है। हमें नहीं पता कि सर्किट में कितना resistance जोड़ना है, लेकिन current 0.5 एम्प्स है। Resistance पाने के लिए लिखेंगे R बराबर और फिर त्रिकोण में R को ढक लेंगे। हमारे पास V और I बचता है, इसलिए resistance बराबर voltage भाग current. हम जानते हैं कि voltage 12 वोल्ट्स और current 0.5 एम्प्स है, तो 12 भाग 0.5 बराबर 24 ओम का resistance. Resistance electron flow का विरोध करता है। यह इलेक्ट्रॉनों को बहने से रोकता है। इसलिए हम current कम करने और एलईडी जैसे पुर्जों की सुरक्षा के लिए सर्किट में रेजिस्टर्स का प्रयोग करते हैं। यदि हम एक एलईडी को सीधे 9 वोल्ट की बैटरी से जोड़ें तो यह उड़ जाएगा, क्योंकि voltage और current बहुत अधिक है। लेकिन जब हम सर्किट में एक resistor लगा देते हैं तो एलईडी सुरक्षित रहती है और तेज चमकती है। तो एक सर्किट में हम voltage बढ़ाकर current बढ़ा सकते हैं। हम resistance कम करके भी current बढ़ा सकते हैं। Resistance बढ़ाकर current को कम भी कर सकते हैं। तो अब समय है आपकी नॉलेज चेक करने का। क्या आप ये प्रॉब्लम हल कर सकते हैं? मैं नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में उनके उत्तर और समाधान का लिंक दे रहा हूं। प्रॉब्लम एक, मान लें हमारे पास एक लैंप है जिसका resistance 240 ओम है। यदि हम इसे यूएस के आउटलेट में लगाते हैं तो 120 वोल्ट प्रयोग करता है, तो current क्या होगा? प्रॉब्लम दो, यदि उसी 240 ओम रेजिस्टिव लैंप को यूके के आउटलेट में प्लग करें तो 0.958 एम्प्स का current मिलता है।
यहाँ कितनी voltage अप्लाई की गई है। ओके, इस वीडियो के लिए बस इतना ही, लेकिन अगर आप और अधिक सीखना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए गए किसी भी वीडियो को देखें और मैं आपसे अगले वीडियो में मिलूंगा। हमें फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, लिंक्डइन के साथ साथ engineering mindset dot com पर फॉलो करना न भूलें।